हेलो एवरीवन तो मेरे में से आप लोगों का तैयारी बच्चा अच्छा चल रहा होगा। बहुत सारे बच्चे का मैसेज आना स्टार्ट हुआ कि सर और भी लेक्चर्स आपको करने हैं तो मैं कोशिश पूरी तरह से करूँगा कि लास्ट जो हम लोग जब तक एग्ज़ाम ना हो, क्योंकि एग्ज़ाम का डेट भी आ गया अपना फिफ्थ मई 2024 तो जब तक एग्ज़ाम ना हो मैं कोशिश करूँगा आपके लिए शॉर्ट वीडियोस बनाऊँ, जो भी हेल्प है वो करेंगे। ना, कोई भी इशू है तो मेरा फ़ोन नंबर आपका व्हाट्सएप पे कर सकते हो, कॉल लेना तो पॉसिबल नहीं है ना, मैक्सिमम के पास है भी। चल तो बच्चे का ये था सर, आपने PHOTOSYNTHESIS का पहला पार्ट तो करा दिया सर ना, सेकंड पार्ट आज कर लेते हैं। चलिए देखिए बच्चे आप ध्यान से, मैंने पिछले क्लास में बच्चा आपको लाइट रिएक्शन करवा के गया था, तो लाइट रिएक्शन से फायदा क्या हुआ? लाइट रिएक्शन से आपको हुआ था कि ये सबसे पहले सनलाइट आया था, सनलाइट आया, वाटर को ब्रेक डाउन किया, तो पहला हुआ था फोटोलिसिस ऑफ वाटर, ठीक है, इससे बच्चा O2 release हुए, और ये O2 का बच्चा आगे में यूज नहीं है तो इसे मैं कहूँगा बाई प्रोडक्ट है, O2 release हो गया, O2 release डाउन। अब दूसरा जो प्रोडक्ट्स बना है वो बच्चा लाइट आया, वाटर को टूटा तोड़ा, और उससे क्या बना बच्चा ना, हमारे जो हाइड्रोजन है वो बच्चा बनाने में चला गया NADPH बना। आपको मैंने बोला था कि सबसे पहले वाटर टूटेगा और टूटने के बाद में वो इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करेगा, इलेक्ट्रॉन PS2 में जाएँगे, फिर PS1 में जाएगा, वो अल्टीमेटली बेटा NADP में जाता है। प्रोटॉन भी वहीं जाते थे, तो अल्टीमेटली NADPH का फॉर्मेशन मैंने कराया था। इसी दौरान जब डॉनहिल जर्नी जेड स्कीम में हुआ था तो उस दौरान बच्चा एटीपी बना था, याद आ रहा है आप लोगों को? जेड स्कीम जब डॉनहिल हुआ था तो यहाँ पर एटीपी का फॉर्मेशन हुआ था, और यहाँ पर डॉनहिल हुआ था तो एनएडीपीएच बना था। इसी को एनसीईआरटी कहती है एसिमिलेटरी पावर। अब एनसीईआरटी का टॉपिक स्टार्ट होगा कि आखिर एटीपी एनएडीपीएच का करोगे क्या ना, तो बड़ा ही सिंपल सा आंसर है, क्योंकि हमें मेन रिएक्शन बच्चा अभी डार्क रिएक्शन करना है, जहाँ CO2 से आप बच्चा ग्लूकोज में कन्वर्ट करोगे। दिस इज द CO2, आपको कन्वर्ट करना है ग्लूकोज में ना। तो यहाँ पर एनसीईआरटी एक वर्ड यूज करता है कि सर डार्क रिएक्शन एक मिसनोमर है क्या ना, यानी कि नाम तो रखा गया बच्चा डार्क, डार्क का मतलब रखा अंधेरा हाँ, क्या ये अंधेरे में चलता है? आपका बोलना है नहीं सर, नहीं, ये बच्चा लाइट में ही चलता है, लाइट के पैरेलल ही चलता है। 99.9% बच्चा ये लाइट में ही चलता है, लेकिन नाम में ऐसा रख दिया कि जिससे कंफ्यूजन क्रिएट होता है, इसलिए बोला गया है it is a light independent reaction but it is dependent on the product. वो एटीपी और एनएडीपीएच पे डिपेंडेंट है, वो लाइट पे डिपेंडेंट नहीं है, उसके प्रोडक्ट पे डिपेंडेंट है। बच्चा बोलता है कैसे, थोड़ा समझा दूँ। देखिए अगर बच्चा मैंने एक्सपेरिमेंटल चलती है, सुबह छह बजे बच्चा जैसे मैंने प्लांट पे लाइट डाला तो लाइट रिएक्शन स्टार्ट हो गया। लाइट रिएक्शन से एटीपी एनएडीपीएच बनेगा तो पैरेलली बच्चा डार्क रिएक्शन भी चलना स्टार्ट हो गया, क्योंकि डार्क रिएक्शन को एटीपी एनएडीपीएच चाहिए। एक्सपेरिमेंटली मैंने 10 बजे लाइट देना बंद कर दिया। जैसे मैंने लाइट देना बंद किया तो बच्चा लाइट देना मैंने 10 बजे बंद कर दिया, लेकिन अभी भी बच्चा ना थोड़े बहुत एटीपी एनएडीपीएच अगर बचे हुए होंगे तो दस बज के एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड, हार्डली पाँच सेकंड तक डार्क रिएक्शन बच्चा चलेगा। यानी आपने लाइट हटाया फिर भी बच्चा डार्क रिएक्शन चल रहा है। चलिए फिर से आपने लाइट देना स्टार्ट किया बारह बजे, जैसे ही लाइट दिया लाइट रिएक्शन हुआ, एटीपी एनएडीपीएच बना, तो बारह बज के कुछ सेकंड के बाद, एक आध सेकंड के बाद बच्चा डार्क रिएक्शन भी स्टार्ट हो गया, उसके पैरेलल ही चल रहा है। अब शाम में जैसे ही आप लाइट देना बंद करोगे, नेचुरली लाइट खत्म, लेकिन बचे हुए थोड़े एटीपी एनएडीपीएच अगर है, अवेलेबल है, तो डार्क रिएक्शन बच्चा चलते रहेगा। छह बज के एक सेकंड, दो सेकंड, पाँच सेकंड, दस सेकंड तक हार्डली चलेगा और वो फिर परमानेंटली वो भी बंद हो जाएगा। तो देखा लाइट हटाया तब भी तो चला ना। अब रात भर ये बंद रहेगा, जो सही सुबह में लाइट आएगी, लाइट गिरेगा सुबह छह बजे, तो एटीपी एनएडीपीएच बनेगा, तो पैरेलल बच्चा डार्क रिएक्शन भी स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब है जब लाइट था ना तो लाइट रिएक्शन चला, और जैसे ही लाइट मैंने बंद किया तब भी थोड़ी देर के लिए चल रहा था, यानी लाइट पे डायरेक्टली डिपेंड नहीं है, लाइट हटा तब भी तो चला। ये डायरेक्टली बच्चा डिपेंड है किस पे, लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट पे, यानी कि एटीपी और एनएडीपीएच पे। इसलिए इसे कहना चाहिए कि डार्क रिएक्शन एक मिसनोमर क्यों है, क्योंकि ऐसा लगता है नाम में कि अंधेरे में चलने वाला रिएक्शन है, लेकिन रियल में ये दिन में ही चलता है जब लाइट अवेलेबल होता है, यानी डायरेक्टली डिपेंड ना होकर के इनडायरेक्टली लाइट पे डिपेंडेंट है। चलिए, इसलिए आज से हम लोग इसे बच्चा बायोसिंथेटिक पाथवे अगर कहें तो कहीं गलत नहीं है, क्योंकि हमने एक सिंथेसिस कर रहे हैं, बायो मतलब लिविंग के अंदर में ग्लूकोज का सिंथेसिस कर रहे हैं, शुगर का सिंथेसिस कर रहे हैं, इसलिए डार्क रिएक्शन को हम बायोसिंथेटिक पाथवे कहें, कार्बन फिक्सेशन कहें ना, ग्लूकोज फॉर्मेशन बोले, शुगर फॉर्मेशन बोले तो कोई गलत नहीं। चलिए अब यहाँ पर आपको सेकंड टॉपिक आएगा कि सर ये जो हमने, ठीक है, कि CO2 जो लिया है, चाहिए CO2 जो प्लांट लेगा डार्क रिएक्शन, इसका करेगा क्या ना, तो यहाँ पर साइंटिस्ट को ये पता करना है कि हमें ग्लूकोज बनाना है, CO2 से ग्लूकोज बनेगा, लेकिन बच्चा CO2 directly जाके ग्लूकोज बनेगा या कोई इंटरमीडिएट प्रोडक्ट आएगा ना, कोई रिएक्शन होगा। अगर रिएक्शन होगा तो ये CO2 सबसे पहले एक्यूमुलेट कहाँ होगा, पहला प्रोडक्ट कौन सा देगा। तो यहाँ पास एनसीईआरटी ने लिखा है कि सेवरल ईयर रिसर्च के बाद में ये पता चला ना, ना जो मेलविन कैल्विन ने ही बताया कि जो CO2 आप इंटेक करेगा प्लांट, वो पहले एक तीन कार्बनिक कंपाउंड बनेगा जिसका नाम है बच्चा पीजीए, फॉस्फोग्लिसरेट या फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। आप यहाँ पे एसिड को आयन के फॉर्म में बोलो कोई दिक्कत नहीं, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बोलो, फॉस्फोग्लिसरेट बोलो, जो कि एक तीन कार्बन का है। चलिए, तो तुम्हारे दिमाग में चलेगा सर ये किया कैसे, तो उन्होंने कुछ रेडियो आइसोटोप का टेक्निक लिया था, कार्बन का जो फोर्टीन वाला ले लिया था, आइसोटोप लिया, और उसके बाद में उन्होंने बताया कि जो फ़र्स्ट स्टेबल कंपाउंड बनेगा वो तीन कार्बन का होगा, पीजी होगा। क्या दुनिया के सारे प्लांट फ़र्स्ट जो स्टेबल कंपाउंड जो बनाएँगे वो तीन कार्बन का होगा? Answer no. कुछ प्लांट में ऐसे भी होंगे कि जो फ़र्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा वो बच्चा चार कार्बन का होगा और उसका नाम होगा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। तो जहाँ पास जिस प्लांट में फ़र्स्ट प्रोडक्ट जो तीन कार्बन का बना, पीजीए बना, वहाँ पर उस प्लांट में इस पाथवे को कहेंगे बच्चा सी थ्री पाथवे। और जहाँ पर फ़र्स्ट प्रोडक्ट जो बन रहा है वो चार कार्बन वाला बन रहा है ना, उसे हम लोग कहेंगे बच्चा सी फोर पाथवे। आ गई बात? यानी हमारे पास प्लांट दो तरह के हैं, एक सी थ्री पाथवे को कंटिन्यू करेगा, चलाएगा, और एक बच्चा सी फोर पाथवे को चलाएगा। चलिए अब सेकंड चीज़ पता करना है कि हमने आपको बताया कि पहला जो स्टेबल प्रोडक्ट है वो तीन कार्बन का है, जिसका नाम पीजीए है। तो एक कार्बन बच्चा कहाँ से आया? CO2 से। तो जो CO2 का एक्सेप्टर होगा, जो CO2 को पिक करेगा, जिससे कि वो पीजीए में कन्वर्ट करेगा, वो एक्सेप्टर बच्चे कितने कार्बन के होने चाहिए? आप बताओ। आपको तीन कार्बन के प्रोडक्ट बनाने हैं, ए सबस्ट्रेट, ए नाम का सबस्ट्रेट एक कार्बन का है, तो जो बी होगा, जो CO2 को एक्सेप्ट करके तीन कार्बन में कन्वर्ट होगा, वो कितने कार्बन के होने चाहिए बताइए? टू कार्बन कंपाउंड होना चाहिए ना। तो एनसीईआरटी का लाइन को पढ़िए, सेवरल ईयर इस, इस रिसर्च में निकल गया कि वो दो कार्बन जो कंपाउंड है जो CO2 को बाइंड करेगा और तीन कार्बन वाले फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनेगा, वो है कौन, वो है कौन ना। लेकिन ये बाद में मेलविन कैल्विन ने बताया कि वो बच्चा जो एक्सेप्टर है वो दो कार्बन का ना है, वो कितने कार्बन के बच्चे? पाँच कार्बन का है। तो आप बोलोगे ये सर कैसे पॉसिबल, ये पॉसिबल कैसे? हमें तीन कार्बन के प्रोडक्ट चाहिए तो हमें एक कार्बन तो CO2 से आ रहा है, तो हमें सर दो कार्बन के मिलेंगे ना एक्सेप्टर। मेलविन कैल्विन ने बोला नहीं, होता क्या है, ये पाँच कार्बन वाला पहले बाइंड करेगा एक CO2 से, तो ये छह कार्बन का बच्चा अनस्टेबल कंपाउंड बनेगा जो हाईली अनस्टेबल है, और ये बाद में तीन कार्बन वाले तीन कार्बन वाले प्रोडक्ट में टूटेगा। तो इसलिए हमें तीन कार्बन वाले ही प्रोडक्ट मिलते हैं जब हम रिसर्च करते थे ना। छह कार्बन वाला बना जिसका नाम एनसीईआरटी ने मेंशन नहीं किया है, वहाँ पर एरो दिखाया, एरो का मतलब वो अनस्टेबल है, वो टूट करके तीन कार्बन में कन्वर्ट हुआ, पीजीए में कन्वर्ट हुआ, ऐसे ऐसे दो मॉलिक्यूल बन गए। तो जब भी साइंटिस्ट ढूंढते तो ये तीन कार्बन वाला ही मिलता था। आगे फिर बाद में कहता है कि जो कैल्विन ने ही पूरे साइकिल को बच्चा पूरी तरह से बताया, और फाइनली उन्होंने बताया कि आखिर ग्लूकोज का फॉर्मेशन कैसे होता है, जिसे तुम कैल्विन पाथवे कहोगे या सी थ्री पाथवे कहोगे, चलिए, या कैल्विन साइकिल कहेंगे। चलिए, तो इसमें बच्चा आप सभी को मालूम है कि यहाँ पास तीन स्टेप्स होना है। सबसे पहले हमने एक कार्बन का CO2 लियागा और यहाँ पर सबस्ट्रेट के नाम पे बच्चा एक पाँच कार्बन का एक कंपाउंड होगा जिसका नाम है आरयूबीपी। डन, सभी को याद है ना? एक आरयूबीपी पाँच कार्बन का कंपाउंड होगा, देख लीजिए एक दो तीन चार और पाँच।
और ये दोनों को बच्चा जोड़ने के लिए, यानी कि इस सबस्ट्रेट में, ये आरयूबीपी नाम का जो सबस्ट्रेट है ना, उसमें CO2 जोड़ने के लिए एक एंजाइम चाहिए, क्योंकि प्रोसेस क्या होना है, CO2 जुड़ना है, तो प्रोसेस का नाम क्या हो गया बच्चा, कार्बोक्सिलेशन। तो एंजाइम का नाम होगा कार्बोक्सिलेज, और ये सबस्ट्रेट के नाम पे ही रखा गया है रुबिस्को ना, क्योंकि हमारे पास सबस्ट्रेट कौन है बोलो, आरयूबीपी है, राइबुलोज बिस्फॉस्फेट। तो एंजाइम का नाम भी होगा सबस्ट्रेट के नाम पे, क्योंकि सबस्ट्रेट में CO2 को जोड़ा जा रहा है, तो नाम हुआ राइबुलोज वन फाइव बिस्फॉस्फेट कार्बोक्सिलेज। बच्चा बोलता है कि सर इसमें ऑक्सीजनेज भी कहते हैं, कहते हैं बच्चा मैं इस पे पूरा डिटेल से बातें करूँगा, क्योंकि ये डुअल नेचर का होता है, ये एंजाइम O2 से बाइंड कर सकता है, लेकिन अगर ग्लूकोज बनना है, ये साइकिल जलना है वाला चलना है, तो ये जरूरी है कि रुबिस्को CO2 से ही बाइंड करे, इसलिए ये बेटा स्टेप क्रूशियल है। आप एनसीईआरटी देखेंगे तो पहला स्टेप जो कार्बोक्सिलेशन लिखा है वो बच्चे एनसीईआरटी ने क्या लिखा है, क्रूशियल है। क्यों लिखा? क्योंकि साइकिल चल करके ग्लूकोज बनना है, तो ये जरूरी है कि रुबिस्को किससे बाइंड करे, CO2 से ही बाइंड करे ना, इसलिए एनसीईआरटी ने बोला है this is the crucial step. अब देखिए, अब यहाँ से कितने कार्बन का बनेगा, तो मैंने बोला था एक दो तीन चार पाँच और छह, छह कार्बन का कंपाउंड बनेगा जो कि हाईली अनस्टेबल होगा, ये हमें कभी दिखता भी नहीं, लेकिन ये आप याद रखिएगा, इसे का नाम क्या है नहीं पूछा जाएगा, अगर ज्यादा पूछा है तो सिक्स कार्बन का है, कीटो कंपाउंड है। ये फर्दर बच्चा ये तीन कार्बन में टूटेगा और ये बन जाएगा बच्चा one molecule of three PGA. तो सर वो वाला तीन कार्बन वाला ये, ये भी बच्चा टूटेगा और एक मॉलिक्यूल बच्चा थ्री पीजीए में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ओवरऑल जो छह कार्बन के थे आपके पास हैंड में, पाँच आरयूबीपी वाले, एक CO2 वाले, अल्टीमेटली छह कार्बन के कंपाउंड बना, वो अल्टीमेटली टूट करके टू मॉलिक्यूल बच्चा, टू मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल तीन कार्बन के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए, दो मॉलिक्यूल तीन कार्बन के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए, पीजीए में कन्वर्ट हो गया, हमारे पास बैलेंसिंग है। This step is called carboxylation. अब इस पीजीए को क्या करना है बच्चा, रिड्यूस करना है। तो reduction, second step is the reduction. तो इसको रिड्यूस करना है इस पीजीए को, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो है थ्री पीजीए, क्योंकि थर्ड पोजीशन पे फॉस्फेट है, ऐसे ऐसे दो मॉलिक्यूल है हमारे ना, इस प्रोसेस को कहेंगे रिडक्शन। और रिडक्शन के लिए क्या चाहिए बच्चा, हाइड्रोजन ना, तो हाइड्रोजन डोनर आएगा टू मॉलिक्यूल, कौन आएगा आप सभी को मालूम है, टू मॉलिक्यूल ऑफ एनएडीपीएच आएगा, वो अपना हाइड्रोजन को डोनेट करेगा और ये हाइड्रोजन को डोनेट कर दिया तो ये बच्चा पीजीए है ना, वो कन्वर्ट हो जाएगा पीजीएल में, ये बन जाएगा थ्री पीजीएल फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड। ये नाम आपने ग्लाइकोलिसिस में भी सुना होगा। कितने कार्बन के, तीन कार्बन के, ऐसे ऐसे कितने मॉलिक्यूल, दो। लेकिन साथ साथ बच्चा यहाँ पर रिडक्शन के दौरान में यहाँ पर कुछ एटीपी भी खर्च होता है, तो यहाँ पर दो मॉलिक्यूल पीजी है तो दो मॉलिक्यूल बच्चा एटीपी भी कन्वर्ट होगा, एटीपी भी खर्च होगा, एटीपी भी खर्च हुआ और एटीपी डालेंगे तो एक फॉस्फेट ऐड हो गया। किसमें बच्चा? पीजीए में। इसलिए यहाँ पर एक वर्ड दिया है फॉस्फोराइलेशन। बच्चा बोलता है, सर फॉस्फोराइलेशन कैसे हो गया? आप तो सिखाते हो कि फॉस्फोराइलेशन मतलब एटीपी का बनना। नहीं बच्चा, फॉस्फोराइलेशन मतलब किसी में फॉस्फेट का जुड़ना। तो यहाँ पीजीए जो है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है, उसमें मैंने एक फॉस्फेट जोड़ दिया, उसमें जोड़ दिया। तो पीजीए का यहाँ फॉस्फोराइलेशन एनसीईआरटी लिखता है, एटीपी का टूटना, फॉस्फेट निकला, वो पीजीए में जुड़ा। तो यहाँ बन जाएगा वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड ना, क्योंकि एक फॉस्फेट तो पहले से था, एक फॉस्फेट मैंने और ऐड कर दिया। डन। अब देखिए बच्चा, यहाँ पर दो मॉलिक्यूल बन गए, one three bis phosphoglyceraldehyde. इनमें से यानी कितने कार्बन है बच्चा? छह कार्बन। उनमें से एक कार्बन इस साइकिल को छोड़ेगा, एक साइकिल को छोड़ेगा, यानी कैल्विन पाथवे को, और ये बच्चा वन कार्बन से one by six molecule glucose बन जाएँगे। क्योंकि ग्लूकोज में कितने कार्बन है? छह कार्बन। तो एक साइकिल में एक ही कार्बन बाहर निकला तो वन बाई सिक्स ग्लूकोज बनेगा। यानी अगर आपको एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज बनाना है तो मुझे छह टर्न साइकिल के चलाने पड़ेंगे। आई बात समझ में? ठीक है। तो अब यहाँ पर छह कार्बन में से एक कार्बन तो साइकिल को छोड़ा और ये बच्चा ग्लूकोज बनाने में इन्वॉल्व हो गया। सर इस ग्लूकोज का होगा क्या? अगर बच्चे इसे स्टोर करना है तो स्टार्च में कन्वर्ट होगा, और अगर इसे रखना है, स्टोर करना है तो स्टार्च में, अगर इसे रूट में स्टेप में ट्रांसफर करना है तो they will convert into the sucrose. NCERT में देखिए, इसे एनसीईआरटी ने लिखा है बच्चा ट्रायोज फॉस्फेट, ट्रायोज फॉस्फेट, क्योंकि ये तीन कार्बन का एक शुगर बना, ऐसे से दो मॉलिक्यूल, एक बाहर निकल गया तो बच गए बच्चा पाँच कार्बन। अब साइकिल को लगातार अगर चलना है अनइंटरप्टेड मैनर में, यानी साइकिल को अगर लगातार चलना है तो हमें जरूरी है कि लगातार आरयूबीपी रीजनरेट होते रहे, दोबारा बनते रहे। इसलिए पीजीएल के पाँच कार्बन को आरयूबीपी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, जिससे साइकिल अनइंटरप्टेड हमेशा चलते रहे। फिर से एनसीईआरटी का वर्ड यूज करेगा क्रूशियल। बच्चा बोलेगा क्रूशियल तो आपने पहले स्टेप में बताया सर। एनसीईआरटी खोलिए और देखिए थर्ड स्टेप बच्चा जो रीजनरेशन है ना, वहाँ भी एनसीईआरटी वर्ड यूज करता है क्रूशियल। तो ये क्रूशियल किसके लिए है सर? ये क्रूशियल है कि साइकिल लगातार अनइंटरप्टेड में चलते रहे, इसके लिए क्रूशियल है रीजनरेशन। जबकि साइकिल स्टार्ट हो, साइकिल स्टार्ट हो, उसके लिए क्रूशियल कौन था? कार्बोक्सिलेशन। इस रीजनरेशन में एक एटीपी खर्च हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखिए ध्यान से, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यहाँ पर पूरे जो साइकिल है उसमें कितने स्टेप्स हैं। तो पहला कार्बोक्सिलेशन, दूसरा बच्चा रिडक्शन और तीसरा बच्चा रीजनरेशन। डन। अब मैंने बोला अगर एक ग्लूकोज बनाना है तो मुझे छह कार्बन चाहिए और एक साइकिल में एक ही CO2 involve हो रहा है तो छह टर्न साइकिल चलाना पड़ेगा। ठीक है, अगर मुझे बच्चा एक टर्न चलाया तो रिडक्शन में बच्चा दो एटीपी हाँ, और रीजनरेशन में बच्चा एक एटीपी। तो पूरे साइकिल को अगर रन कराना है तो पूरे साइकिल में टोटल कितने एटीपी खर्च हो गए? तीन। लेकिन अगर क्वेश्चन में बोले कि कैल्विन साइकिल में केवल रिडक्शन में कितना खर्च हुआ, तो केवल रिडक्शन का स्टेप को जोड़िएगा तो कितना आंसर आएगा बच्चा? टू एटीपी। आई बात समझ में? अगर पूछे केवल इस साइकिल में रीजनरेशन में कितना खर्च हुआ एक टर्न में, तो आंसर दीजिएगा बच्चा वन एटीपी। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा कि क्वेश्चन पेपर में क्या लिखा गया, क्या वो एक कंप्लीट टर्न कंप्लीट साइकिल के बारे में पूछा है ना, तो पूरा आप तीनों ए, तीन एटीपी बोलिएगा, केवल रिडक्शन बोला तो दो एटीपी बोलिएगा, केवल रीजनरेशन बोला तो एक एटीपी बोलिएगा। चलिए अब यहाँ पर मैं पूछता हूँ कि सर एक ग्लूकोज बनाना है तो छह टर्न चलाना पड़ेगा, तो 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच खर्च होंगे। अगर यहाँ पर पूछा जाए कि पूरा एक ग्लूकोज बनाना है केवल रीजनरेशन में कितना खर्च हुआ, तो बच्चा छह टर्न छह एटीपी खर्च हो जाएगा। चलिए बच्चा बोलता है सर ये तो समझ में आया, ये बताइए सर कि एनसीईआरटी ने जब कार्बोक्सिलेशन किया है तो CO2 में वाटर क्यों जोड़ा है सर? वाटर का क्या खेल है? थ्योरी में भी तो लिखा है ना कि कैल्विन साइकिल चलेगा तो इसलिए हमें ना लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स चाहिए, एटीपी एनएडीपीएच, बिसाइड इसके अलावा CO2 चाहिए और वाटर चाहिए। तो कभी भी बच्चा C4 हो C3 हो, कभी भी CO2 जुड़ेगा तो डायरेक्टली गैस के फॉर्म में नहीं जुड़ेगा, CO2 water से रिएक्ट करेगा, कार्बोनिक एसिड बनाएगा और उस कार्बोनिक एसिड बच्चा टूट करके HCO3 minus बनेगा। तो हमेशा CO2 है ना कार्बोनेट आयन के फॉर्म में जुड़ेगा। जैसे आप एनसीईआरटी में C4 cycle अभी पढ़ोगे तो वहाँ पर एनसीईआरटी ने HCO3 minus बोला है, तो यहाँ पर कभी भी डायरेक्टली CO2 gaseous form में ना जुड़ करके वो कार्बोनेट आयन के फॉर्म में जुड़ता है, इसलिए एनसीईआरटी ने यहाँ पर वाटर मेंशन किया है। अब क्वेश्चन क्या बनेंगे, बड़ी आसानी आसानी से पूछ रहे हैं, आपको आता होगा। पूछा जाएगा कि ये बताइए इस साइकिल में सर जो कैल्विन साइकिल है ना, उसे C3 cycle क्यों कहा? उसका सिंपल रीजन है बच्चा कि फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट तीन कार्बन के बने, इसलिए इसका नाम C3 cycle या C3 pathway. इसमें सबस्ट्रेट कौन है? तो इसमें सबस्ट्रेट बच्चा आरयूबीपी है। सबस्ट्रेट कितने कार्बन का है? आंसर is पांच कार्बन का है। डन। फर्स्ट कार्बोक्सिलेटिंग एंजाइम कौन है? रुबिस्को। तुम बोलोगे सर फर्स्ट क्यों बोल रहे हो? क्योंकि बच्चा जब C4 plant आएगा वहाँ दो बार कार्बोक्सिलेशन आएगा, इसलिए आपको नीट के पेपर में क्वेश्चन आएगा फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन कौन है। यहाँ बच्चे एक ही बार कार्बोक्सिलेशन हुआ, एक ही एंजाइम है और रुबिस्को है। जब C4 plant आएँगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा, क्योंकि वहाँ दो बार कार्बोक्सिलेशन आएगा, तो एक बार कुछ पेपकेज और रुबिस्को का कॉन्सेप्ट आएगा, तो वहाँ पर कहानी थोड़ी चेंज हो जाएगी। चलिए फिर पूछा जाएगा इस पूरे साइकिल चलाने में तीन स्टेप हो गए, carboxylation, reduction, regeneration, already discuss. ATP कितना खर्च हुआ? तो तीन एटीपी दो एनएडीपी। अगर एक ग्लूकोज बनाना है तो छह टर्न चलेगा, तो अठारह एटीपी बारह एनएडीपी खर्च हो। ठीक है, इसलिए मैंने आपको पिछले क्लास में बता के आया था कि एटीपी बच्चा ज्यादा चाहिए और एनएडीपीएच कम चाहिए, इसलिए टू मीट this difference, याद आ रहा है एटीपी कितना चाहिए बेटा अठारह, और एनएडीपीएच कितना चाहिए बच्चा? बारह। जबकि जेड स्कीम में दोनों बनते हैं बच्चा इक्वल अमाउंट में, शायद इसीलिए to probably to meet this difference, शायद जो डिफरेंस क्रिएट हुआ है इसलिए बच्चा एक्स्ट्रा अमाउंट में साइक्लिक चलता होगा और क्या बनाता होगा, केवल एटीपी बनाता होगा। चलिए सर साइट का है, साइट आपको पहले से डिस्कस किया बच्चा, स्ट्रोमा है। दैट क्या है, पहली बार किसने ढूंढा, तो answer is the Melvin Calvin ने। आपके एनसीईआरटी ने पूरा डिटेल से ये कॉन्सेप्ट को समझाया बच्चा, उनका फिगर बना हुआ है। जब आप प्लांट फिजियोलॉजी स्टार्ट करते हो तो यहाँ दिया सर किस पे काम किया था, तो बच्चा क्लोरेला। अगर एक और ऑप्शन है सैंडेस्मस, दोनों है, लेकिन आप क्लोरेला अगर याद है तो बच्चा इसे हम क्लोरेला को रिसर्च एल्गी भी कहते हैं। याद करो प्लांट किंगडम में इसे आप स्पेस एल्गी भी कहते थे, मैं आज इसे रिसर्च एल्गी कहता हूँ। यूनिसेलुलर एक एल्गी है, एक सेल का है, आपने पढ़ा है ना क्लामाइडोनस क्लोरेला यूनिसेलुलर। चले दूसरी बात की कैसे किया, तो इन्होंने क्या किया बच्चा, कार्बन जो है ना उसको, उसका आइसोटोप लिया, कौन सा, 14 वाला ना, रेडियो आइसोटोप लिया, और उसके बाद में उन्होंने एल्गी पे डाल करके देखा तो ये कार्बन कहाँ जाता है, तो पहले 6 कार्बन में, उसके बाद 3 कार्बन के पीजीए में, उसके बाद बच्चा पीजीएल में, उसके बाद ये साइकिल को स्किप करके निकल करके वहाँ से चला जाता है बच्चा ग्लूकोज बनाने के लिए। सर यहाँ पर कोई और साइंटिस्ट भी थे क्या, बेंसन ना, बेंसन करके आएगा बच्चा, लेकिन आप मत करो, आप केवल मेलविन कैल्विन याद रखेंगे तो काम हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर आपसे इससे अलावा यहाँ क्वेश्चन नहीं बनते, तो मुझे बताइए फटाफट, तो मैं एक बार क्वेश्चन आपसे रिवाइज कर लेता हूँ। जो भी आपने पढ़ा बच्चा, एक नॉर्मल प्लांट है, दुनिया के maximum plant, more than 90% plant बच्चा इसी पाथवे को फॉलो करते हैं। मोर देन 90% प्लांट इसी पाथवे को फॉलो करते हैं, जहाँ पास डार्क रिएक्शन के नाम पे ग्लूकोज बनता है, एंजाइम के नाम पे रुबिस्को होता है, सबस्ट्रेट कौन है, आरयूबीपी, CO2 से बाइंड किया, कार्बोक्सिलेशन हुआ, रिडक्शन और रीजनरेशन, सारी बातें बच्चा सही चल रही। सी थ्री प्लांट अपना सारा काम बच्चा ठीक कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम तब क्रिएट होगा बच्चा जब लाइट की इंटेंसिटी बढ़ेगी। ध्यान सुनना, सी थ्री प्लांट ऐसा ही सारा काम कर रहा था, लेकिन प्रॉब्लम तब क्रिएट हुआ जब लाइट की इंटेंसिटी बेटा आपने बढ़ाई। लाइट इंटेंसिटी समझ में आ रहा है, number of photon per unit area ज्यादा है। अगर नंबर ऑफ फोटोन बेटा पहले 5 गिर रहे थे, अब 20 गिर गए, तो फोटोन ज्यादा गिरेगा तो लाइट रिएक्शन ज्यादा होगा, फोटोलिसिस ज्यादा होगा, तो बच्चा वहाँ पर O2 release ज्यादा होगा ना। तो स्ट्रोमा में O2 का कंसंट्रेशन अगर बढ़ गया तो रुबिस्को बच्चा O2 से एफिनिटी शो कर देता है, क्योंकि आपको इतना मालूम है कि रुबिस्को जो एंजाइम है बच्चा वो, वो डुअल नेचर शो करता है। देखिए यहाँ पर रुबिस्को ये बच्चा आरयूबीपी से तो बाइंड करेगा, it is the RuBP, लेकिन उसका जो एक्टिव साइट है, ये बच्चा एक्टिव साइट है व्हाइट वाला, इससे वो CO2 से बाइंड कर सकता है और यहाँ बच्चा वो बाइंड कर सकता है O2 से भी। लेकिन सर कब O2 से कब CO2 से समझ लो। अगर बच्चा दोनों का इक्वल कंसंट्रेशन है, इक्वल कंसंट्रेशन है 100 O2 100 CO2, तो हमेशा वो बच्चा CO2 को ही प्रेफरेंस देगा, हमेशा वो CO2 को ही प्रेफरेंस देगा। इसलिए एनसीईआरटी लिखता है at equal concentration they always prefer, they show more affinity toward the CO2। लेकिन अगर O2 का कंसंट्रेशन बढ़ गया तो वो बच्चा O2 से बाइंड कर सकता है। तो ऐसा नहीं कि हमेशा बाइंड करता है, O2 से बाइंड तभी करेगा जब O2 का अमाउंट CO2 से ज्यादा हो जाए। अगर CO2 ज्यादा है, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, CO2 ज्यादा है बच्चा तो किससे बाइंड करेगा? CO2 से। अगर इक्वल है O2 CO2 equal है, किससे बाइंड करेगा बोलो तुम लोग? सर CO2 से, क्योंकि आपने बोला इक्वल अमाउंट में मोर एफिनिटी टुवर्ड CO2। लेकिन बच्चा अगर O2 का अमाउंट ज्यादा है और CO2 के कंपैरिजन में बच्चा O2 का अमाउंट ज्यादा है तो रुबिस्को O2 से बाइंड करेगा और ये ऑक्सीजन इसकी तरह काम करेगा। इसी से एक प्रॉब्लम क्रिएट होता है जिसका नाम है बेटा फोटो रिस्पिरेशन। हाँ, तो फोटो रिस्पिरेशन अगर कर लिया तो ये बच्चा प्लांट के लिए एक नुकसान वाला प्रोसेस क्रिएट कर देगा, वेस्टफुल कर देगा बच्चा। मैं तो डबल वेस्टफुल मानता हूं, लेकिन ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं करेगा, ये तब करेगा जब रुबिस्को O2 से बाइंड करेगा। और O2 कब बढ़ेगा? जब लाइट की इंटेंसिटी ज्यादा है, गर्मी ज्यादा, लाइट रिएक्शन ज्यादा, फोटोलिसिस ज्यादा, O2 ज्यादा रिलीज हुआ। और गर्मी जब बढ़ जाएगी, लाइट की इंटेंसिटी बढ़ा तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा ना, और टेम्परेचर बेटा जब बढ़ जाता है तो प्लांट क्या करेगा? अपने आप को बचाने के लिए स्टोमाटा बंद करेगा। और स्टोमाटा अगर बंद हो गया तो CO2 बच्चा अंदर आएगा या नहीं आएगा? स्टोमाटा बंद है, CO2 अंदर आएगा नहीं। अगर CO2 अंदर नहीं आएगा तो CO2 का कंसंट्रेशन घटाना, जबकि स्टोमाटा बंद किया तो O2 तो बाहर निकला नहीं, क्योंकि इतना तो आप पढ़ते हो कि स्टोमाटा गैसेस एक्सचेंज करता है, O2 बाहर CO2 अंदर। अब गैसेस एक्सचेंज हुआ नहीं और O2 का कंसंट्रेशन बढ़ गया। तीसरी बात, टेम्परेचर बढ़ने से, टेम्परेचर बढ़ने से स्टोमा में बच्चा सॉल्युबिलिटी O2 की बढ़ जाती है, किसके कंपैरिजन में? CO2 के। तो रुबिस्को ना मजबूरी में बच्चा O2 से बाइंड करेगा और एक वेस्टफुल प्रोसेस स्टार्ट करेगा जिसका नाम है, आप लोग जानते होंगे, फोटो रिस्पिरेशन। क्या ये बातें क्लियर है? तो मैं फिर से एक बार रिकैप कर दूं। मैंने बोला इंटेंसिटी ज्यादा है, फोटोन ज्यादा है, फोटोलिसिस ज्यादा है ना, तो वाटर ज्यादा ब्रेक करेगा, O2 ज्यादा रिलीज होगा, तो जाहिर सा स्टोमा में O2 बढ़ गया। स्टोमा अगर यहाँ पे इंटेंसिटी ज्यादा है तो गर्मी ज्यादा होगी, तो प्लांट बचाने के लिए स्टोमाटा को क्लोज करेगा। स्टोमाटा अगर एक बार क्लोज हो गया तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर O2 बाहर जाएगा नहीं और बाहर से अंदर CO2 आएगा नहीं, तो अंदर में CO2 कम O2 ज्यादा।
तीसरी बात, टेम्परेचर बढ़ने पे O2 ज्यादा डिसॉल्व हो जाता है, तो कुल मिला के मजबूरी में रुबिस्को O2 से बाइंड किया और फोटो रिस्पिरेशन स्टार्ट किया। तो तुम बोलोगे सर ये क्यों फोटो रिस्पिरेशन हो रहा है, ऐसा क्या नुकसान हो गया प्लांट, अब बार बार वेस्टफुल वेस्टफुल बोले जा रहे हो। तो मैं एनसीईआरटी का लाइन बोलता हूं बच्चा, जब फोटो रेस्पिरेशन चलेगा तो उस दौरान कोई भी ग्लूकोज नहीं बनेगा, कोई भी ग्लूकोज नहीं बनेगा, ये एनसीईआरटी ने लिखा है, कोई ग्लूकोज बनेगा नहीं, क्योंकि CO2 तो बाइंड किया नहीं ना। उल्टा बटा यहाँ पास कोई एटीपी एनएडीपीएच नहीं बनेंगे, क्योंकि कुछ बच्चे के दिमाग में लग सकता है सर रिस्पिरेशन तो हो रहा है ना सर, रिस्पिरेशन तो हो गया ना, चलिए हम यहाँ पे एटीपी एनएडीपीएच बना ले कम से कम। नहीं बच्चा, ये रिस्पिरेशन अलग है, ये रिस्पिरेशन वो वाला नहीं है जिसे हमने एटीपी बनाने के लिए बोला था। इस दौरान में कोई एटीपी एनएडीपीएच का फॉर्मेशन नहीं होगा। उल्टा बटा उल्टा एटीपी का लॉस हो जाएगा, माइनस एटीपी जा रहा है, उल्टा खर्च होगा। एक तो बनाया नहीं, उल्टा खर्च, ग्लूकोज बनाया नहीं, उल्टा बेटा ये बना हुआ कार्बोहाइड्रेट, प्लांट में जो भी PHOTOSYNTHESIS कार्बोहाइड्रेट बनते हैं उस कार्बोहाइड्रेट का बच्चा 25% का लॉस हो जाएगा। ये बात में मैं बता दूं, यहाँ पर उल्टा बच्चा कार्बोहाइड्रेट का लॉस होगा ना, और यहाँ पर प्रोडक्टिविटी बेटा ड्रास्टिकली घट जाएगी, प्लांट की प्रोडक्टिविटी बेटा घटने लगेगी क्योंकि ग्लूकोज बन नहीं रहा है, एटीपी एनएडीपीएच का फॉर्मेशन हुआ नहीं, उल्टा खर्च, उल्टा बेटा ना कार्बोहाइड्रेट टूटेगा, CO2 के फॉर्म में रिलीज कर देगा, तो कुल मिला के प्लांट को नुकसान ही हो रहा है ना। और यहाँ पे एक टॉक्सिक प्रोडक्ट बन जाएगा जिसको नाम देते हैं बच्चा फॉस्फोग्लाइकोलेट। इस ग्लाइकोलेट को तोड़ने के लिए था, दो कार्बन का होता है बच्चा, ये दो कार्बन का ग्लाइकोलेट ना, इस ग्लाइकोलेट को तोड़ने के लिए हम एक साइकिल रन करना पड़ेगा बच्चा, C2 cycle, क्योंकि दो कार्बन का सबस्ट्रेट है ना, इसलिए आप फोटो रेस्पिरेशन को C2 cycle भी कह देते हैं, क्योंकि फोटो रेस्पिरेशन के दौरान में होता क्या है कि जो प्रोडक्ट्स बने वो टॉक्सिक नेचर का, उसको डिटॉक्सिफाई करना है, उसे तोड़ना है, इसलिए इसे हम C2 cycle कहेंगे। जिसमें आपने पढ़ा होगा तीन सेल ऑर्गन इन्वॉल्व होगा, आपको याद है क्या? एक होगा बच्चा कौन, याद आ रहा है आपको? सबसे पहले होगा बच्चा, ये प्रॉब्लम कहाँ स्टार्ट हुआ, रुबिस्को का, रुबिस्को कहाँ है, क्लोरोप्लास्ट में, तो सबसे पहले आएगा बेटा क्लोरोप्लास्ट, फिर आएगा पेरोक्सिसोम, फिर आएगा बच्चा माइटोकॉन्ड्रिया। किसी किसी बुक में बच्चा सीक्वेंस में कुछ प्रॉब्लम किया है, गलती दिया है, अगर सीक्वेंस पूछा जाए तो याद रखिएगा प्रॉब्लम रुबिस्को का है, रुबिस्को क्लोरोप्लास्ट में, फिर पेरोक्सिसोम, फिर माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा, ठीक है। तो अब हमें देखना है कि फोटो रेस्पिरेशन में जो नुकसान हो गया ना, तो वो एनसीईआरटी ने कैसे इसे एक्सप्लेन किया है, तो एक बार हम उसको थोड़ी से कर लेते बच्चा।
हुआ क्या, यहाँ पर देखिए मैंने ये क्या किया, ध्यान सुनना, अगर बच्चा एक आरयूबीपी आता, मैं एनसीईआरटी को एक्सप्लेन कर देता हूँ, एक आरयूबीपी कितनी कार्बन का बच्चा बोलिए आप लोग, पाँच कार्बन का। अगर बच्चा ये एक CO2 से बाइंड करता, रुबिस्को बच्चा रुबिस्को कार्बोक्सिलेज की तरह काम करता, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है CO2 से बाइंड करता, तो ये क्या बनता, पाँच और एक छह, तो ये बच्चा छह कार्बन के कंपाउंड बनते, छह कार्बन के कंपाउंड बनते, जो अल्टीमेटली टूट करके एक थ्री पीजीए बनता एक मॉलिक्यूल, और इधर भी बच्चा एक बनता थ्री पीजीए। तो कितने मॉलिक्यूल थ्री पीजीए के बनते बोलो, दो मॉलिक्यूल, अभी तो बताया आप लोगों को, टू मॉलिक्यूल थ्री पीजीए बनते अगर वो कार्बोक्सिलेज की तरह काम करता तो। लेकिन प्रॉब्लम है कि ये तो कर नहीं रहा है ना, तो सर क्या होगा, चलिए एक आरयूबीपी आप लेंगे, एक आरयूबीपी लेंगे, ध्यान सुनिएगा, एक आरयूबीपी लेंगे तो ये बच्चा पाँच कार्बन का है और यहाँ पर बच्चा जुड़ा किसे, O2 के साथ, क्योंकि रुबिस्को बोलेगा मैं O2 से बाइंड कराऊँगा, ऑक्सीजनेशन कराऊँगा तुम्हारा, चलिए, और मैं खुद ऑक्सीजनेज की तरह काम करूँगा। तो मुझे बताओ अब कार्बन कितने हो गए, पाँच। अरे O2 में कोई कार्बन थोड़ी ना है, तो पाँच कार्बन है, तो ये एक मॉलिक्यूल बच्चा, एक मॉलिक्यूल पीजीए तो बनेगा, एक मॉलिक्यूल बच्चा पीजीए तो बनेगा ना, लेकिन बच्चा एक मॉलिक्यूल बन जाएगा फॉस्फोग्लाइकोलेट, जो कि दो कार्बन का है, जो टॉक्सिक है, अभी बताया था। फॉस्फोग्लाइकोलेट कितने कार्बन का है, दो कार्बन का है, जो कि टॉक्सिक है, और इसे बच्चा ब्रेक करने के लिए अब हमें वही सी टू साइकिल रन करना पड़ेगा, जिसके दौरान में हमें कोई फायदा तो नहीं है, कोई ग्लूकोज तो नहीं मिलेगा, कोई एटीपी तो नहीं मिलेगा, कोई एनएडीपीएच तो नहीं मिलेगा, उल्टा बना हुआ कार्बोहाइड्रेट का लॉस होगा, उल्टा हमारी क्या होगी भाई, एटीपी खर्च होगा, CO2 release हो गया। हाँ, तो कुल मिला के ये हमारे लिए वेस्टफुल प्रोसेस होने वाला है, ये आपके एनसीईआरटी ने कहा है। चलिए अब यहाँ पर कैसे तीन सेल ऑर्गेनेल काम करेंगे तो आपको डिटेल नहीं जाना एनसीईआरटी में, बस एनसीईआरटी बोला पेरोक्सिस ए क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। आपको डिटेल नहीं करना क्योंकि एनसीईआरटी आपको नहीं अलाउ करती, एनसीईआरटी ने नहीं दिया है। चलिए आगे चलते हैं। अब मुझे बताओ, एक प्लांट आता है बच्चा, ध्यान सुनना, आप लॉजिकल पार्ट में आ रहे हैं। एक प्लांट अपने आप दिखा साइंटिस्ट को, सी फोर प्लांट, जो ये दावा करता है। देखिए अभी तक जो भी बातें की थी वो चाहे सी थ्री प्लांट की, तो साइंटिस्ट ने कुछ ऐसे प्लांट को देखे जिसका नाम उन्होंने सी फोर प्लांट दिया, जो कहता है बच्चा कि मैं फोटो रेस्पिरेशन नहीं करूँगा, फोटो रेस्पिरेशन मैं नहीं करूँगा, आप कुछ भी कर लो, आप लाइट की इंटेंसिटी बढ़ा दो, टेम्परेचर बढ़ा लो, इंटेंसिटी बढ़ा दो, जो करना है करो, मैं फोटो रेस्पिरेशन नहीं करूँगा। बोले सर कैसे?
एक सी फोर प्लांट है जो बोलता है कि इंटेंसिटी बढ़े, टेम्परेचर बढ़े, O2 बढ़े, फोटोलिसिस बढ़े, मैं फोटो रिस्पिरेशन नहीं करूँगा और मैं ट्वाइस रेट से सी थ्री के कंपैरिजन में डबल रेट से PHOTOSYNTHESIS करूँगा। बोले सर ये कहाँ लिखा है एनसीईआरटी में? लिखा है बच्चा ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में। जब उन्होंने PHOTOSYNTHESIS और ट्रांसपिरेशन कंप्रोमाइज डिस्कस किया है ना, तो वहाँ बोला है सी फोर प्लांट के अंदर में CO2 fixation यानी कि ग्लूकोज बनाना वो ट्वाइस रेट से करता है ना, और वो बच्चा C four plant water loss बच्चा हाफ रेट से करता है, यानी कि एक तो डबल रेट से काम कर रहा है और वाटर लॉस बच्चा आधा से कर रहा है, तो कमाल का प्लांट हो गया। फोटो रिस्पिरेशन कर नहीं रहा है, प्रोडक्टिविटी ज्यादा है। एक मैं कंपेयर सिंपल एक एग्जांपल समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए ये बच्चा एक सी थ्री प्लांट है और ये बच्चा एक सी फोर प्लांट है। मैं एकदम इजी कर रहा हूँ टॉपिक। मान लीजिए आपने एक घंटे के लिए, एक आवर के लिए बच्चा लाइट दिया, एक नॉर्मल लाइट बच्चा, नॉर्मल मैं लिख देता हूँ नॉर्मल, कोई हाई लाइट इंटेंसिटी नहीं, नॉर्मल। तो सी थ्री मान लो बच्चा हंड्रेड ग्लूकोज बनाता है, सी फोर उसी टाइम में बच्चा दो सौ ग्लूकोज बनाता है। क्या ट्वाइस रेट समझ में आया? चलिए दूसरा, मैंने क्या किया, इंटेंसिटी बटा बढ़ा दी, हाई लाइट इंटेंसिटी कर दिया दस मिनट के लिए, दस मिनट के लिए high light intensity ten minute. अब इस टेन मिनट्स के दौरान में यहाँ कोई ग्लूकोज नहीं बनेगा, उल्टा उल्टा बेटा यहाँ पास कुछ कार्बोहाइड्रेट टूट करके ना वो लॉस हो जाएगा। यानी मान लो कि बच्चा दस ग्लूकोज का लॉस हो गया। सी फोर प्लांट बोलता है मैं फोटो रेस्पिरेशन नहीं करूँगा, मैं ग्लूकोज ग्लूकोज को तोड़ने वाला नहीं हूँ, मैं उस दौरान भी बच्चा PHOTOSYNTHESIS करूँगा और उस दौरान भी मैं बच्चा बीस ग्लूकोज बनाऊँगा। मैं फोटो रेस्पिरेशन तो करते ही नहीं ना, इंटेंसिटी मैंने बढ़ा दी, बोल रहे फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेंगे। तो मुझे बताइए बच्चा नेट प्रोडक्टिविटी देखिए, इसने बच्चा सौ रुपए कमाए, सौ ग्लूकोज बनाया ना, दस तो गंवा दिए ना फोटो रेस्पिरेशन के नाम पे ना, जब तक टेम्परेचर हाई लाइट इंटेंसिटी था, तो कितना हुआ बोलो नाइनटी ग्लूकोज। और यहाँ देखो कितना हुआ टू ट्वेंटी। तो सोचिए नेट प्रोडक्टिविटी समझ में आया आपको, क्यों? क्योंकि फोटो रेस्पिरेशन नहीं किया। अब बोलेगा कि PHOTOSYNTHESIS करने के दौरान में स्टोमाटा खुलता है। मान लो बच्चा स्टोमाटा खुला एक CO2 को पकड़ने के लिए, एक CO2 को पकड़ने के लिए लगभग बच्चा 600 मॉलिक्यूल वाटर खर्च करना पड़ा स्टोमाटा से, जबकि ये एक CO2 को पकड़ने के लिए लगभग बच्चा 300 वाटर मॉलिक्यूल खर्च करेगा। क्या हाफ रेट समझ में आया? क्या एनसीईआरटी का लाइन हाई प्रोडक्टिविटी समझ में आई? क्या एनसीईआरटी का लाइन की फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेगा समझ में आया? क्या एनसीईआरटी का लाइन ट्वाइस रेट समझ में आया? मैंने एक सिंपल एग्जांपल लिया कि दिमाग में सेट हो जाए बच्चे।
आप ट्रांसपोर्ट इन प्लांट निकालो और यहाँ सारी बातें देखो। क्या एनसीईआरटी ने सी फोर को ट्वाइस रेट ऑफ़ PHOTOSYNTHESIS बोला है? हाँ बोला है। क्या एनसीईआरटी ने half rate of water loss बोला है? बोला है बच्चा सी फोर के लिए ट्रांसपोर्ट इन प्लांट। क्या एनसीईआरटी ने PHOTOSYNTHESIS चैप्टर में बच्चा बोला है कि सी फोर प्लांट की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है? क्यों ज़्यादा है? क्योंकि बच्चा फोटो रिस्पिरेशन नहीं करता, इसलिए प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होगी। इसका मतलब है सी फोर प्लांट अच्छे हैं। तो सर किसने बनाया? नेचुरल सिलेक्शन बच्चा, एडेप्टेबिलिटी नेचुरल सिलेक्शन है, अपने आप ये प्लांट बने। लेकिन दुनिया में कुछ ही ऐसे प्लांट है बच्चा। आपके एनसीईआरटी ने शुगर केन, शोरगम, मेज ही दिया, लेकिन ऐसे ऐसे 1500 स्पीसीज हैं जिनमें से 900 बच्चा मोनोकॉट में आते हैं और कुछ बच्चा 600 डाइकॉट में आते हैं। तो ऐसा नहीं याद करना है सी फोर में डाई मोनोकॉट आएगा, सी थ्री में डाइकॉट, ऐसा कुछ नहीं। सी फोर प्लांट काफी कम अमाउंट में है, लेस देन वन परसेंट है बच्चा। बोला सर सी थ्री आपने मोर देन नाइनटी बोला था, क्योंकि बीच में कुछ प्लांट है बच्चा कैम प्लांट, हालाँकि वो कैम प्लांट पढ़ना नहीं है हमें। तो सी फोर प्लांट काफी कम है ना, उसके कुछ एग्जांपल्स आप याद रखिएगा, sugar cane, maize and sorghum. तो तुम्हारे दिमाग में चलेगा सर आखिर सी फोर ने फोटो रेस्पिरेशन क्यों नहीं किया? यही लॉजिक है बच्चा। ये आज का क्लास लेने का लॉजिक बस एक ही था कि मैं तुम्हें वो कॉन्सेप्ट दे पाऊँ कि आखिर सी फोर फोटो रेस्पिरेशन क्यों नहीं किया। मैंने इंटेंसिटी बढ़ाई ना, टेम्परेचर मैंने बढ़ाया ना, फोटोलिसिस बढ़ाया ना, O2 ज्यादा बनाया ना, तो रुबिस्को क्यों नहीं बाइंड किया, फोटो रेस्पिरेशन क्यों नहीं किया, कैसा मैकेनिज्म है? तो इसी लॉजिक को मुझे समझाने के लिए बच्चा ये लेक्चर बनाना पड़ा और इसको आप मजे से समझिए। हाँ, तो मैं एकदम क्लियरिटी दे बोल रहा कि आखिर सी फोर प्लांट फोटो रेस्पिरेशन से बचा कैसे। चलिए मैं एकदम कॉन्सेप्चुअल चलता हूँ। तो एनसीईआरटी बोलता है कि इनके अंदर में एक डिफरेंट मैकेनिज्म है बच्चा, एक एनाटॉमी डेवलप हो गई जिसे कहेंगे क्रैंज एनाटॉमी। तो बोलोगे क्रैंज क्या है? अभी भूल जाओ ना, अभी इतना याद करो कि बच्चा आपको ये इतना मालूम है ना, ये अपर एपिडर्मिस है, ये बच्चा लोअर एपिडर्मिस है, इतना तो मालूम है ना। बीच में जाइलम है और ये बच्चा फ्लोएम है, जिसे आप वैस्कुलर बंडल कहते हो। इस वैस्कुलर बंडल को कवर करने के लिए बच्चा बंडल सीथ, और ये जो रेड वाला बंडल सीथ का सेल बना रहा हूँ ना बच्चा, ये रिंग के फॉर्म में होता है और ये कई सारे लेयर के फॉर्म में, कई लेयर के फॉर्म में है, इसलिए क्रैंच का मतलब हो गया बच्चा रिंग, रेथ, हाँ, अरेंजमेंट ऑफ सेल। तो ये कई सारे रिंग के फॉर्म में आपको जो दिख रहा है ना, ये बंडल सीथ है। और इस बंडल सीथ सेल के सेल वॉल बेटे मोटे होते हैं, ठीक होता है, इम्प्रीवियस टू गैसेस यानी इम्परमिएबल टू गैसेस होते हैं, ठीक है। इनके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होते, इनके अंदर बच्चा क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, क्लोरोफिल पाए जाते हैं, ये बच्चा फोटोज में पार्टिसिपेट करते हैं। जबकि सी थ्री प्लांट में बच्चा वहाँ बंडल सी सेल अगर है तो वो सिंगल लेयर्ड है, कोई मल्टी लेयर्ड रिंग के फॉर्म में नहीं।
वहाँ पर कोई क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफिल नहीं है, वहाँ पास कोई इम्परमिएबल थिक सेल वॉल नहीं है। जबकि सी फोर प्लांट में एक रिंग के फॉर्म में दिखता है, जैसे कि ये बच्चा, ये क्रिकेट का ग्राउंड है, ये फुटबॉल ग्राउंड है, ये दर्शक लोग बच्चा एक रिंग, ये दूसरे रिंग, ये तीसरे रिंग, ये रिंग फॉर्म का जो अरेंजमेंट है ना, यही एक क्रैंच। क्रैंच का मतलब arrangement of cell, ring, necklace, मोतियों की माला, जो मोती है ना वो बच्चा एक बंडल सीड्स का सेल है और पूरी माला बच्चा एक रिंग बन गया, ऐसे से ढेर सारे माला हो गए। और इसके बाहर में बच्चा होगा मीजोफिल सेल, वो भी रिंग के फॉर्म में है ना। तो आउटर रिंग कौन हुआ, इनर रिंग कौन हुआ, ये क्लियर हुआ। ये बच्चा ये हो गया आउटर रिंग कौन, मीजोफिल सेल, ठीक है। तो यहाँ पर है क्या, यहाँ पर दो लोग PHOTOSYNTHESIS में पार्टिसिपेट करेंगे और इसी चलते वो अपने आप को फोटो रेस्पिरेशन से बचा ले। तो मैं एक फिगर बना के दिखा रहा हूँ, एक फिगर बना रहा हूँ बच्चा, इतना पार्ट को कट करूँगा और बना के दिखाता हूँ आपको, क्लियरिटी देता हूँ कि क्रैंच एनाटॉमी में ऐसा क्या हो गया कि ये बच गए फोटो रेस्पिरेशन से। सबको चलता है दिमाग में। तो हमने क्या किया बच्चा, ये एक पहले बनाया मैंने मीजोफिल सेल, ये देखिए मैं शॉर्ट फॉर्म में कहूँगा बच्चा एमएससी, मीजोफिल सेल, ये है बच्चा मीजोफिल सेल। और अंदर में जो मैं बना रहा हूँ बच्चा रेड वाला, ये है बच्चा बंडल सीथ सेल, ये है बच्चा बंडल सीथ सेल। तो यहाँ पर बच्चा दो सेल, कौन कौन, एक है बच्चा मीजोफिल और एक है बीएससी यानी bundle sheath cell, BSC. Bundle sheath cell के अंदर में क्या होगा, सेल वॉल मोटे हैं, मैंने बना दिया इम्प्रीवियस यानी इम्परमिएबल टू गैसेस, कोई गैस इंटर नहीं कर सकता, मोटे हैं, चलिए बना दिया मैंने मोटा, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, जो मीजोफिल सेल है बच्चा, वहाँ पास क्लोरोप्लास्ट है, ध्यान से देखिए ये बच्चा क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट भी मैंने बनाया है, ठीक है। अंदर में स्टोमा भी है, बना दिया मैंने स्टोमा। यहाँ बच्चा ग्रैना भी बनाया, एकदम नॉर्मल जैसे क्लोरोप्लास्ट होता है बच्चा, नॉर्मल जो क्लोरोप्लास्ट आपने पढ़ा है ना, बस वैसा ही, वैसा हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब समझ, ध्यान से सुनिएगा। अब मैंने क्या बोला, ये एक सी फोर प्लांट है, इसमें दो सेल में PHOTOSYNTHESIS हो रहा है, मीजोफिल सेल और बंडल सेल। मान लो बच्चा इस पे मैंने लाइट गिराया दस फोटोन, दस फोटोन गिराए तो दस वाटर टूटा, दस ऑक्सीजन रिलीज हुए, नॉर्मल चल रहा है। मैंने बोला हाई लाइट इंटेंसिटी, मान लो बेटा मैंने हंड्रेड फोटोन गिरा दी, कितनी फोटोन गिराए बेटा, हंड्रेड। अगर हंड्रेड फोटोन गिराए तो वाटर कितना टूटा, हंड्रेड, ऑक्सीजन कितने रिलीज हुए बच्चा, हंड्रेड, हंड्रेड ओ टू रिलीज हुआ। तो मुझे बताओ कि हाई लाइट इंटेंसिटी दिया, फोटोन का नंबर बढ़ाया, फोटोलिसिस हुआ, वाटर ज्यादा टूटेगा, ऑक्सीजन ज्यादा रिलीज होंगे, तो O2 बेटा ज्यादा हो गया। अगर O2 ज्यादा हो गया तो रुबिस्को O2 से क्यों नहीं बाइंड किया, फोटो रेस्पिरेशन क्यों नहीं किया?
वो रीजन ये बच्चा समझो, क्योंकि बच्चा जो मीजोफिल सेल के स्ट्रोमा में बच्चा रुबिस्को है ही नहीं। अगर रुबिस्को है ही नहीं, रुबिस्को O2 से बाइंड करेगा नहीं तो फोटो रेस्पिरेशन कैसे करेगा? हम सौ नहीं बच्चा एक हज़ार फोटोन गिरा, एक हज़ार फोटोलिसिस कराए, एक हज़ार ऑक्सीजन रिलीज़ हुआ, एक हज़ार बच्चा स्ट्रोमा में ऑक्सीजन डिसॉल्व है, लेकिन बच्चा फोटो रेस्पिरेशन तब होगा ना जब रुबिस्को O2 से बाइंड करेगा। अगर रुबिस्को यहाँ रहेगा तब तो तो तुम बोलोगे सर बिना रुबिस्को का PHOTOSYNTHESIS कैसे होगा, रुबिस्को के बिना ग्लूकोज कैसे बनाओगे? तो मैंने क्या किया, अब देखिए ध्यान से, ध्यान से देखिए, जो बंडल सीड सेल है वहाँ भी बच्चा मैंने क्लोरोप्लास्ट बनाया, देखिए बनाया, क्लोरोप्लास्ट बनाया, ध्यान से देखिए, और ये बच्चा स्ट्रोमा बनाया, और मैंने यहाँ पर बच्चा क्लोरोप्लास्ट में केवल स्ट्रोमा लैमली बनाया है, ओनली स्ट्रोमा लैमली बनाया है, ओनली स्ट्रोमा लैमली बनाया है, कोई ग्रेनम नहीं है, ग्रुप ऑफ़ थैलेकॉइड नहीं है, केवल बच्चा स्ट्रोमा लैमली है। तो मुझे बताइए बच्चा ये एप्रेस्ड है या नॉन एप्रेस्ड? बताइए ध्यान से आप लोग, क्या बच्चा यहाँ पर एप्रेस्ड है या नॉन एप्रेस्ड? केवल नॉन एप्रेस्ड पार्ट है ना। अगर यहाँ पर बच्चा एप्रेस पार्ट नहीं है, एक दूसरे को टच करने वाला ये वाला नहीं है ना, जिसे आपको मैंने पहले भी तो बताया ना आप लोगों को, ये ऐसे वाला बच्चा बताया था ना, याद है ना फर्स्ट लेक्चर में, जहाँ पर एक दूसरे के कांटेक्ट में होंगे बच्चा, ये एप्रेस पार्ट होगा, और जहाँ एप्रेस्ड है वहाँ पर PS2 होगा, और PS2 है तो OEC होगा, OEC है तो फोटोलिसिस होगा, तो ऑक्सीजन रिलीज करेगा ना। यहाँ क्या है, केवल बच्चा नॉन एप्रेस पार्ट है, नॉन एप्रेस पार्ट है, तो यहाँ PS2 absent है, PS2 नहीं है तो उससे जुड़ा हुआ OEC नहीं है, OEC नहीं है तो बेटा फोटोलिसिस नहीं है, फोटोलिसिस नहीं है तो ऑक्सीजन रिलीज नहीं है, तो यानी कि यहाँ पास कोई भी अगर इंटेंसिटी का लाइट गिरा दो बच्चा, एक हजार फोटोन गिरा दो, अरे यहाँ पास एप्रेस पार्ट है ही नहीं, PS2 है ही नहीं, OEC है ही नहीं, फोटोलिसिस है ही नहीं, तो O2 कहाँ रिलीज होगा? यहाँ केवल नॉन एप्रेस पार्ट है, तो केवल कौन है बच्चा, PS1 है, और PS1 केवल अकेले क्या चलाएगा, साइक्लिक चलाएगा। चलिए आपने एक हजार फोटोन गिरा दिया, चलिए देखते हैं। अरे भाई जब फोटोन गिरा तो फोटोन गिरेगा तो PS2 रहेगा तब तो फोटोलिसिस करेगा, PS2 तो है नहीं तो ऑक्सीजन तो रिलीज हुआ नहीं। अब यहाँ बेटा आराम से बैठा हुआ है कौन, यहाँ बैठा हुआ बेटा रुबिस्को, ये देखिए येलो वाला रुबिस्को है। तो जहाँ आपने रुबिस्को को रखा है वहाँ पर PS2 नहीं है, OEC नहीं है, फोटोलिसिस नहीं है, ऑक्सीजन रिलीज है ही नहीं, तो रुबिस्को कभी O2 से बाइंड करेगा नहीं, तो फोटो रिस्पिरेशन करेगा नहीं। और जहाँ बच्चा आपने रखा है, जहाँ बच्चा आपने रखा है किसको, जहाँ पास आपने रखा है PS2 को, फोटोलिसिस को, ऑक्सीजन रिलीज को, ग्रेना को, तो वहाँ पर बच्चा रुबिस्को नहीं है। तो जहाँ रुबिस्को है वहाँ फोटोलिसिस नहीं है, जहाँ फोटोलिसिस है वहाँ रुबिस्को नहीं है। तो सर अगर मैं एक लॉजिकल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ सर, अगर सर इंटेंसिटी बढ़ेगी, फोटोलिसिस बढ़ेगा, ऑक्सीजन रिलीज ज्यादा होगा, तो ऑक्सीजन डिफ्यूज करके तो जा सकता है सर रुबिस्को तक, ये रुबिस्को तक क्यों नहीं गया? इसका आंसर पहले ही मैंने दिया बच्चा, क्योंकि इसका दीवार मैंने इम्परमिएबल बनाया था ना, इतना थिक बनाया था कि डिफ्यूजन करके कोई O2 ना पाए। ठीक है, सेकंड रीजन बताओ, अंदर में कौन है, बीएससी या एमएससी? एक सेल के बारे में वर्टिकल सोचो, ऊपर में मीसोफिल, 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 फिर बटा बंडल शीथ, यानी लाइट आएगा तो बंडल शीथ पे काफी कम गिरेगा, टेम्परेचर काफी कम होगा। अगर थोड़े बहुत ऑक्सीजन है भी बंडल शीथ सेल में तो वो बच्चा ना डिसॉल्व उतने नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर कम है। हाई टेम्परेचर पे रुबिस्को बाइंड करता है O2 से, क्योंकि उसकी सॉल्युबिलिटी O2 की बढ़ जाती है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ तो अंदर में है, तो यानी टेम्परेचर यहाँ पर कम है, और टेम्परेचर कम तो रुबिस्को कभी O2 से बाइंड करेगा नहीं। चलिए, तो सर रुबिस्को को आपने बचा लिया, बहुत अच्छी बात सर, बहुत अच्छी बात है, आपने रुबिस्को को बचा लिया क्योंकि यहाँ PS2 नहीं, ठीक है, और दीवार मोटा है। तो सर रुबिस्को को CO2 तो चाहिए PHOTOSYNTHESIS करने के लिए, ग्लूकोज बनाना है तो कैल्विन साइकिल चलाना पड़ेगा, CO2 तो चाहिए, कहाँ से लाओगे CO2, लाओगे कहाँ से, दीवार तो मोटा बना दिया है। तो यही तो मैं बेटा सेकंड स्टेप समझाने वाला हूँ। अभी तो आपको मैंने समझाया फोटो रेस्पिरेशन क्यों नहीं किया, समझ में आया आपको। चलिए अब मैं बोल रहा हूँ कि CO2 आएगा कैसे, चलिए लॉजिकल समझते हैं। तो सबसे पहले बच्चा मैंने आपको बोला था CO2 जब भी आएगा वाटर से रिएक्ट करेगा, और यहाँ पे एनसीईआरटी फॉलो कर ले, HCO3 minus याद आया, क्योंकि CO2 कभी गैस के फॉर्म में नहीं जुड़ता, वाटर से जुड़ेगा, कार्बोनेट आयन बनेगा। कितने कार्बन, एक। यहाँ पर बच्चा एक मिलेगा सबस्ट्रेट जिसका नाम आप लोग बताओ, नाम है बच्चा पेप, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। कितने कार्बन के, तीन। अब यहाँ पास इस पेप तीन कार्बन के और एक कार्बन का CO2 equivalent to HCO3 minus. Enzyme आएगा बच्चा पेपकेज, याद आया, जिसे मैं पेपको बोलूँगा, पेपकेज बोलूँगा, पेप कार्बोक्सिलेज बोलूँगा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज बोलिए, जो क्या करेगा, तीन और एक चार कार्बन ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बना देगा, याद आया। तो यहाँ फर्स्ट जो प्रोडक्ट बना बेटा चार कार्बन का एसिड बना, बोला था सी फोर साइकिल याद कीजिएगा, बताया था आपको।
अब ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बच्चा चला, या तो वो कन्वर्ट हो गया मैलिक एसिड में, मैलिक एसिड में, या तो वो कन्वर्ट हो गया एस्पार्टिक एसिड में, या तो वो कन्वर्ट हुआ मैलिक एसिड में, या तो वो कन्वर्ट हो गया एस्पार्टिक एसिड में। अब ये क्या हुआ, ये बच्चा छोटे से पोर है जिसका नाम है, जिसका नाम है ना प्लाज्मोडेस्माटा, नाम सुना है। तो ये मैलिक एसिड यहाँ से मूव करेगा, मैलिक एसिड यहाँ से मूव करेगा, चार कार्बन का एसिड, एनसीईआरटी का लाइन पढ़िए, सी फोर एसिड, चार कार्बन का एसिड यहाँ से मूव किया मैलिक एसिड, ठीक है। और यहाँ जाकर के बच्चा वो क्या करेगा, वो CO2 को लॉस कर देगा। तो वहाँ CO2 को आपने पकड़ा था, ये बच्चा हो गया फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन, पहली बार CO2 को पकड़ा फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन, और यहाँ जाकर के वो कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ दिया डीकार्बोक्सिलेशन। तो चार में से एक कार्बन निकल गए CO2 के फॉर्म में, तो ये बन गया बच्चा सी थ्री एसिड, तीन कार्बन का एसिड, जिसे बच्चा कहते हैं पायरुवेट। क्या कहते हैं? पायरुवेट। और ये वापस से लौट जाएगा, ये वापस से लौट जाएगा, ठीक है, ये वापस से लौट। और ये तीन कार्बन वाला सी थ्री एसिड का नाम है बच्चा पायरुवेट, ठीक है। अब वापस ये साइकिल को फिर से चलाना है बच्चा, तो ये पायरुवेट फिर से बनेगा फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। इस दौरान दो एटीपी खर्च हो जाएँगे, कितने एटीपी? दो, दो एटीपी खर्च हो जाएँगे। तो ये जो साइकिल आपको मैंने समझाया बच्चा, पूरा जो साइकिल मैंने आपको समझाया, ये बच्चा सी फोर साइकिल है, जिसे तुम सी फोर पाथवे कहो, सी फोर साइकिल। फायदा क्या हुआ, आपने CO2 को पकड़ा, अंदर में CO2 को ले जाके छोड़ दिया, फिर से बेटा सेकंड साइकिल चलाओ, फिर से CO2 को पकड़ के लाओगे, अंदर डालोगे, तीसरे साइकिल से CO2 को लाओगे, CO2 को लाओगे, तो क्या अंदर में बच्चा CO2 का नंबर बढ़ेगा या घटेगा? इसलिए ये साइकिल ना हुआ, ये CO2 को पकड़ करके पंपिंग करा दे रहा है, यानी बंडल सेल में CO2 का अमाउंट बढ़ा रहा है, कंसंट्रेशन बढ़ा रहा है, क्योंकि पेप्को की एक्टिविटी बेटा काफी ज्यादा है, एफिनिटी CO2 से ज्यादा है। पकड़ा, अंदर में पंप करा दिया, पकड़ा, पंप करा दिया, तो CO2 अंदर बढ़ जाएगा। तो अब रुबिस्को बोलेगा कि मैं अब करूँगा, CO2 आ गया है, मैं अब करूँगा भाई कैल्विन साइकिल, मैं इस CO2 को पकड़ूँगा, कैल्विन साइकिल चलाऊँगा और वन बाई सिक्स ग्लूकोज बना दूँगा। तो कैल्विन साइकिल कहाँ चलेगा? जहाँ रुबिस्को है। रुबिस्को कहाँ है? बंडल सेल में। तो यहाँ पर ग्लूकोज बनेगा, और ग्लूकोज ज्यादा क्यों बनेगा? क्योंकि यहाँ पर बच्चा रुबिस्को के पास में जो एंजाइम है वहाँ CO2 का अमाउंट ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पंप करा दिया गया, पकड़ा अंदर छोड़ा, पकड़ा छोड़ा, तो अंदर में CO2 ज्यादा, तो रुबिस्को की एक्टिविटी ज्यादा। जबकि सी थ्री प्लांट में एक्स्ट्रा पंपिंग नहीं होता, स्टोमा में डिफ्यूज होके CO2 घुल गए, वहाँ पर मान लो पाँच घुले, यहाँ पर तो बेटा दस घुल गए, क्योंकि पाँच तो पकड़ के लाया ना। तो अगर सबस्ट्रेट ज्यादा तो एंजाइम की एक्टिविटी ज्यादा, तो रिएक्शन ज्यादा, तो प्रोडक्ट ज्यादा, ग्लूकोज ज्यादा, PHOTOSYNTHESIS का रेट ज्यादा।
बोले हाँ सर ये तो समझ में आया आप तो। अब सोचिए बच्चा, कुछ O2 चाहिए क्योंकि बंडल सेल बेटा ज़िंदा है, ज़िंदा सेल को रिस्पिरेशन करना है और रिस्पिरेशन करना है तो ऑक्सीजन चाहिए, तो थोड़े बहुत बच्चा ऑक्सीजन ज़रूर डिफ्यूज होंगे, आने चाहिए बंडल सेल में आने चाहिए बच्चा, थोड़े डिफ्यूज करके आने दो, प्लाज्मोडेस्माटा से आने दो, लेकिन कभी फोटो रिस्पिरेशन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर CO2 हमेशा बच्चा ज़्यादा है। अगर CO2 हमेशा ज़्यादा होगा तो कभी रुबिस्को O2 से बाइंड करेगा नहीं, कभी फोटो रिस्पिरेशन करेगा नहीं। चलिए भाई, तो सर आपने कमाल से समझा दिया कि आखिर सी फोर प्लांट क्यों नहीं कर रहा है फोटो रिस्पिरेशन, उसके रीजन समझ में आए। रीजन मेन था कि प्रॉब्लम कहाँ था फोटो रिस्पिरेशन का, रुबिस्को O2 से बाइंड करता है। तो मैंने रुबिस्को को बंडल से सेल में रखा जहाँ पास, जहाँ पास बच्चा PS2 है नहीं, ओईसी है नहीं, फोटोलिसिस हुआ नहीं, ऑक्सीजन रिलीज हुआ नहीं, ठीक है। जहाँ पास यानी यहाँ का क्लोरोप्लास्ट हो गया बच्चा ए ग्रेनल, ग्रेना नहीं है, जबकि मीजोफिल सेल में बच्चा ग्रेना है, इसलिए यहाँ दो तरह के क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट डाइमॉर्फिज्म, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा, एक में ग्रेना है एक में नहीं है। दूसरी बात है कि यहाँ पर रुबिस्को को प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाएगा, CO2 पकड़ो अंदर ढकेलो, तो धीरे धीरे CO2 का अमाउंट बढ़ा, अब रुबिस्को ज्यादा CO2 मिला तो ज़ाहिर सी बात है कभी फोटो रिस्पिरेशन तो करेगा नहीं। अब सबस्ट्रेट ज्यादा तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा, ग्लूकोज का फॉर्मेशन ज्यादा होगा। हाँ, यानी यहाँ पर कौन सा साइकिल चल रहा है बच्चा, कैल्विन साइकिल, यानी यहाँ पर आरयूबीपी ने पकड़ा CO2 को, आरयूबीपी ने CO2 से बाइंड किया with the help of rubisco, बन गए बच्चा पीजीए ना, बन गए पीजीएल, एक वन बाई सिक्स ग्लूकोज बन गया और ये साइकिल कंप्लीट हो गया। तो मुझे बताइए ध्यान से, यहाँ कार्बोक्सिलेशन कितने बार हुआ, सोच के बताइए। एक बार आपने कहाँ पकड़ा, जैसे ही CO2 आया HCO3 में बना, तो आपने मीजोफिल सेल में पहली बार CO2 पकड़ा, तो क्या बच्चा यहाँ पर फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन हो गया ना, फिर ये गया और CO2 को छोड़ा, क्या डीकार्बोक्सिलेशन हुआ? फिर से यहाँ पर रुबिस्को ने CO2 को पकड़ा और क्या बच्चा सेकंड कार्बोक्सिलेशन कराया, तो कितने बार कार्बोक्सिलेशन बच्चा, दो बार, फर्स्ट एंड सेकंड। मुझे पाँच डिफरेंस बताइए, जो फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन हुआ है वो किस सेल में हुआ? सर मीजोफिल सेल में। सेकंड कार्बोक्सिलेशन कहाँ चला? सर वो तो चला बंडल सी सेल में। फर्स्ट कार्बोक्सिलेटिंग एंजाइम कौन है? सर पेपको। सेकंड कार्बोक्सिलेटिंग एंजाइम यानी कैल्विन साइकिल का रुबिस्को। फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन का सबस्ट्रेट कौन है? तीन कार्बन का पेप। सेकंड कार्बोक्सिलेशन का सबस्ट्रेट कौन है? कैल्विन साइकिल याद कर लो ना, आरयूबीपी पाँच कार्बन का। फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट कौन है? फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन का जो स्टेबल प्रोडक्ट चार कार्बन का ऑक्सैलोएसिटिक एसिड है। सेकंड कार्बोक्सिलेशन का स्टेबल प्रोडक्ट कौन है? पहला पीजीए तीन कार्बन के, हो गया।
अब आपसे पूछा जाएगा कि सर मुझे एक ग्लूकोज बनाना है, कितना एटीपी मैं खर्च करूँगा? ये सी फोर प्लांट, ये बच्चा सी फोर प्लांट है जिन्होंने बच्चा दो सेल में बोला PHOTOSYNTHESIS करेंगे, तो मुझे एक ग्लूकोज बनाना है, तो ध्यान सुनिएगा ना, ध्यान सुनिए। तो मैं बच्चा पहले एक कार्बन का बता दूँ, फिर सिक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो एक ग्लूकोज का बन जाएगा, क्योंकि एक ग्लूकोज बनाने के लिए छह टन चलाने पड़ते हैं ना, छह सीओ टू पकड़ना पड़ता है। तो चलिए आपको लॉजिकल बताए, पहला कार्बन डाइऑक्साइड पकड़ा कहा, मीजोफिल सेल, उसने पकड़ा, फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन हुआ और ये पूरा एक साइकिल कंप्लीट किया, सी फोर साइकिल। कितने एटीपी यहाँ खर्च किए बच्चा एक साइकिल चलाने में, एक सीओ टू पकड़ने में दो एटीपी। फायदा क्या हुआ, सीओ टू को आपने ले जाके बंडल सेल में फेंक दिया, तो यानी ये साइकिल चलाने में सीओ टू को पकड़ करके अंदर पंप कराने में दो एटीपी खर्च। अब इस सीओ टू बच्चा कैल्विन साइकिल जाएगा तो उस कैल्विन साइकिल में कितने एटीपी खर्च, सर ये तीन एटीपी और दो एनएडीपीएच, यानी कि अब एक सीओ टू को रियल में वन बाई सिक्स ग्लूकोज बनना है तो पहला साइकिल सी फोर साइकिल में दो एटीपी खर्च, फिर मीजोफिल सेल में तीन एटीपी और दो एनएडीपीएच खर्च, तो बच्चा पाँच एटीपी और दो एनएडीपीएच खर्च करोगे तो एक सीओ टू रियल में वन बाई सिक्स ग्लूकोज बनेगा, क्योंकि दो एटीपी का बर्डन आ गया, क्यों, पकड़ के लाने के लिए। तो ऐसे ऐसे छह टन चलाओगे तो सोचो छह टन चलाया तो सी फोर बोलेगा एक सीओ टू को पंप कराने में दो एटीपी खर्च किया था, तो छह में तो हमें बारह एटीपी खर्च कर लूँगा, तो बारह एटीपी तो बेटा केवल पंप कराने में, अंदर में ढकेल करके लाने में खर्च हो गया सीओ टू को। अब यहाँ पास कैल्विन साइकिल चला छह बार, कैल्विन साइकिल में छह टन चलेगा तो अट्ठारह एटीपी खर्च होते थे ना एक ग्लूकोज बनने में, तो अब अट्ठारह और बारह कितना हो गया बच्चा, तीस एटीपी एक ग्लूकोज बनने में। अब बच्चा अट्ठारह नहीं बारह बर्डन हो गया है, तीस एटीपी खर्च, और ग्लूकोज कितना, एनएडीपीएच बच्चा बारह। सर क्यों? क्योंकि सी फोर पाथवे चलाने में फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन करने में कोई एनएडीपीएच खर्च नहीं हुआ, एनएडीपीएच पहले की तरह सेम रहेगा ना, बस एटीपी का बर्डन आया हर सीओ टू पे दो एटीपी का, तो एक ग्लूकोज में छह कार्बन होते हैं, तो छह सीओ टू को लाने में छह टन चलाने में बारह एटीपी, और इधर से बचा कैल्विन साइकिल ये अठारह, क्या तीस एटीपी का हो गया ना। तो ये आपसे पूछा जाएगा ना, तो आपको एटीपी का तो बर्डन हुआ बच्चा, लेकिन फायदा भी तो देखो, ये फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेगा, डबल रेट से PHOTOSYNTHESIS करेगा ना, और ये पानी का लॉस कम करेगा। सर पानी का लॉस कैसे कम करेगा, ये नहीं बताया आपने, बता दूँगा अभी, आप वेट तो करो। तो मुझे आप ध्यान से बताएँ, अब ध्यान से बताइए, क्या आपको ये चीज क्लियरिटी बन गई? एक बार रिकैप करते। रिकैप में मैंने क्या बोला कि आपको प्रॉब्लम ये था कि एक प्लांट था सी थ्री प्लांट, वो बच्चा नॉर्मल है तो ठीक है, लेकिन जब लाइट की इंटेंसिटी बढ़ी, O2 का अमाउंट बढ़ा, यानी CO2 घटे, तो वो फोटो रिस्पिरेशन में चला जाता है। एनसीईआरटी बोलेगा लो CO2, तो ऑटोमेटिकली सोचो ना हाई O2। अरे अभी मैं बोल रहा हूँ रात है तो यानी दिन नहीं है, जब मैं बोलूं दिन है यानी रात नहीं है। तो जब लाइट की इंटेंसिटी बढ़ी, फोटोलिसिस ज्यादा, ऑक्सीजन ज्यादा, तो यानी CO2 कम, तो उस दौरान में रुबिस्को O2 से बाइंड किया, फोटो रिस्पिरेशन कर लिया। तो C3 plant photo respiration करता है, कब करता है? आधे बच्चे को लगता है कि कभी भी कर लेगा, नहीं बच्चा, जब इंटेंसिटी ज्यादा, लाइट ज्यादा, ठीक है ना, लाइट ज्यादा तो फोटोलिसिस ज्यादा, O2 ज्यादा, यानी कि CO2 कम। इसी दो कंडीशन में फोटो रिस्पिरेशन करेगा। उल्टा पूछेगा, क्या C3 plant photo respiration करेगा जब लाइट की इंटेंसिटी कम है, जब CO2 का अमाउंट ज्यादा है? सोचो यार, अरे CO2 ज्यादा है, रुबिस्को CO2 से बाइंड करेगा यार, O2 से क्यों बाइंड करेगा? एफिनिटी किससे ज्यादा है? CO2 से। तो जाहिर सी बात है फोटो रिस्पिरेशन होगा C3 में, लेकिन जब इंटेंसिटी लाइट की ज्यादा और CO2 कम। डन। चल, लेकिन एक प्लांट बोलता है जिसका नाम मैंने बोला था C4 plant, वो बोलता है कुछ भी कर लो, टेम्परेचर बढ़ाओ, O2 बढ़ाओ, फोटोलिसिस बढ़ाओ, कुछ भी कर, मैं फोटो रिस्पिरेशन नहीं करूंगा। ये बेटा C4 plant था। तो तुम बोलोगे रीजन वाई, तो रीजन मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया कि C4 plant में, C4 plant में मैंने आपको क्या बताया, होता क्यों है फोटो रिस्पिरेशन, रुबिस्को किससे बाइंड कर रहा है, rubisco will bind with O2, O2 से बाइंड करेगा तब ना। तो C4 plant में मैंने दो सेल में फोटो करा, करा दिया आपको, दो सेल में करा दिया फोटो। पहले वाले सेल में क्लोरोप्लास्ट है, फोटोलिसिस हुआ, लाइट इंटेंसिटी आया, ढेर सारे ऑक्सीजन रिलीज हुए, लेकिन वहां रुबिस्को एब्सेंट है। दूसरे वाले सेल में क्लोरोप्लास्ट है, लेकिन वहां ग्रेना नहीं है, वहां PS2 नहीं है, फोटोलिसिस नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, और वहां बैठा है रुबिस्को। तो जहां रुबिस्को है वहां फोटोलिसिस नहीं है, जहां फोटोलिसिस है वहां रुबिस्को नहीं है। तो एक में क्लोरोप्लास्ट हो गया ग्रेनल, एक में हो गया ए ग्रेनल। क्या क्लोरोप्लास्ट डायमॉर्फिज्म क्लियर? डन। हाँ, तो क्वेश्चन पूछा जाएगा C3 plant में कितने सेल ने PHOTOSYNTHESIS में पार्टिसिपेट किया? बस एक ही सेल बच्चा, मीसोफिल सेल। C4 में दो सेल, मीसोफिल और बंडल शीथ। C4 plant में दो तरह के क्लोरोप्लास्ट, एक ग्रेनल और ग्रेनल। चलिए तीसरी बात, C4 plant में बच्चा, C4 plant में कार्बोक्सिलेशन कितने बार हुआ? दो बार। जबकि C3 में कितने बार हुआ? एक बार। किसने किया? C3 में फोटो रिस्पिरे जो कार्बोक्सिलेशन है, CO2 को पकड़ा है, तो कौन सा एंजाइम है? सर रुबिस्को है। लेकिन अगर C4 का है, अगर क्वेश्चन है कि फर्स्ट कार्बोक्सिलेटिंग एंजाइम कौन था, तो आंसर बटा पेपको। अगर सेकंड पूछेगा बच्चा तो रुबिस्को।
अब पूछेगा क्या बच्चा रुबिस्को एंजाइम कहाँ होते? सी थ्री में है क्या? हाँ सर सी थ्री में है, मेसोफिल सेल में, स्ट्रोमा में PHOTOSYNTHESIS करेगा, ग्लूकोज बनाएगा। क्या सी फोर में? हाँ सर होगा, क्योंकि rubisco is a basic enzyme ना, उसके बिना तो चल ही नहीं सकता ना, उसके बिना तो ग्लूकोज बन ही नहीं सकता। होगा, लेकिन बच्चा कहाँ होगा? बंडल सीड सेल में। चलिए अब मैं पूछूँ, डज प्लांट कंटेन पेपकेज? क्या पेपकेज या पेप कार्बोक्सिलेज होते हैं? तो आप बोलोगे सर सी थ्री प्लांट में तो नहीं होते, सी फोर प्लांट में दो कार्बोक्सिलेटिंग एंजाइम था, पहला पेपको दूसरा रुबिस्को। तो यहाँ पर पेपकेज का जो कॉन्सेप्ट आएगा वो बच्चा वो बच्चा केवल कहाँ है? सी फोर में। कुछ बच्चा बोलेगा सर मैंने एक बुकलेट पढ़ा है, वहाँ पेपकेज में दोनों में लिख दिया है, सी थ्री सी फोर में, भूल जाओ। वो कॉन्सेप्ट को बच्चा ट्रांसपोर्ट इन प्लांट से जोड़ा है, वो जोड़ा है कि जब स्टोमाटा खुलता है हाँ तो उस गार्ड सेल में पेपकेज होना जरूरी है। दुनिया का कोई भी प्लांट होगा, स्टोमाटा है, गार्ड सेल है, तो गार्ड सेल के क्लोरोप्लास्ट में आ, गार्ड सेल में पेपकेज है, लेकिन बेटा फोटोज में तो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा ना। आपसे क्या क्वेश्चन पूछा है, अब सिंपल करो, डज प्लांट कंटेन पेपकेज? आप बोले सी थ्री में नो, सी फोर में बच्चा यस। चलिए अब मैंने बोला कि ये बताइए फोटो रेस्पिरेशन कौन करे, तो आप बच्चा सी फोर वाला जो है ना टेबल, सब में बच्चा नेग्लिजिबल करना, नेग्लिजिबल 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 कुछ भी दे। सी फोर लाइट बढ़ा दो, इंटेंसिटी घटा दो, सीओ टू बढ़ा दो घटा दो, ओ टू बढ़ा दो घटा, जो करना करो। आप बोलोगे सी फोर कभी फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेगा, कुछ भी करो। तो अब बोलोगे कौन करेगा फोटो रेस्पिरेशन? सी थ्री, लेकिन करेगा बच्चा कंडीशन में करेगा, जब इंटेंसिटी ज्यादा है और सीओ टू कम है तब करेगा, ऐसा नहीं कि टाइम पास में कभी भी कर देगा। अब बताओ प्रोडक्टिविटी किसकी ज्यादा? जाहिर सी बात है सी फोर की ज्यादा होगी क्योंकि फोटो रेस्पिरेशन मिसिंग है। फिर लास्ट में पूछा जाएगा टेम्परेचर ऑप्टिमम, तो सी थ्री के साथ में बच्चा प्रॉब्लम में हाई टेम्परेचर पे रुबिस्को O2 से बाइंड करने लगता है, इसलिए इसे टेम्परेचर कम चाहिए बच्चा 20 से 25। और सी फोर को बच्चा ऐसा प्रॉब्लम है नहीं क्योंकि वहां पर रुबिस्को कभी O2 से बाइंड करेगा नहीं अगर टेम्परेचर बढ़ भी जाए। तो यहाँ टेम्परेचर ऑप्टिमम बच्चा 30 टू 40। बच्चा बोलता है सर 40 से 50 क्यों नहीं लिखा, हाई टेम्परेचर का मतलब तो 40 50 नहीं बच्चा, 40 से एबव जाओगे तब तो एंजाइम ही डीनेचर हो जाएगा, और एंजाइम डीनेचर हो गया तो फिर काम का कहाँ है। इसलिए एंजाइम ही अगर डीनेचर हो गया, इसलिए आप मोर देन 50 में मत जाइए, 40 में मत जाइएगा, नहीं तो एंजाइम ही डीनेचर हो जाएगा। चलिए अब एक प्रॉब्लम तो है, एक प्रॉब्लम ये है बच्चा सी फोर प्लांट के साथ एक प्रॉब्लम है कि लो टेम्परेचर पे काम नहीं कर सकता।
आपको नहीं जानना एनसीईआरटी में नहीं है। एक एंजाइम है पीपीडीके, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट डाइकाइनेज, जो पायरुवेट बनाता था बच्चा, पायरुवेट से फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनाता था, वो लो टेम्परेचर पे नहीं काम करता। अगर ये एंजाइम लो टेम्परेचर पे काम नहीं करेगा तो ये प्लांट लो टेम्परेचर पे काम नहीं कर सकता, सर्वाइव नहीं करेगा। तो ये एक सेंसिटिव है, लो टेम्परेचर पे काम नहीं करता। कुछ बुकलेट में क्वेश्चन भी होंगे। चलिए, तो मेरे से हो जाएगा ना, तो लॉजिकली आप आंसर बताइए ना। तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, चलिए आप आंसर जरूर कीजिएगा ईमानदारी से, ईमानदारी करिएगा इस बार। ये मुझे बताइए कि सी थ्री प्लांट फोटो रेस्पिरेशन करता है, यस और नो? आप बोलोगे यस। क्या वो किसी भी कंडीशन में करता है? नो। कब करेगा? इंटेंसिटी ज्यादा, फोटोलिसिस ज्यादा, O2 ज्यादा, O2 bind करिए, यानी जब CO2 कम है यानी O2 ज्यादा है तभी तो करेगा। चलिए, फिर मैंने बोला क्या सी फोर प्लांट कभी फोटो रेस्पिरेशन करेगा? नो। तुम बोलोगे क्यों? टेम्परेचर बढ़ा देता हूं, इंटेंसिटी बढ़ा देता हूं। चलिए भाई क्यों? उसका लॉजिक आंसर, क्योंकि मैंने रुबिस्को और O2 का एसोसिएशन तोड़ दिया। फोटो रेस्पिरेशन के लिए क्या जरूरत था? रुबिस्को O2 से बाइंड करे, लेकिन मैंने यहां पर डार्क रिएक्शन को बच्चा दो पार्ट में कर दिया। एक मैंने कर दिया मीजोफिल सेल में जहां ग्रेना है, लाइट रिएक्शन है, फोटोलिसिस है, ऑक्सीजन रिलीज है, सारे एटीपी एनएडीपीएच बन गए, ढेर सारा ऑक्सीजन भी बन गया, लेकिन वहां पर रुबिस्को नहीं है, कॉन्टैक्ट में नहीं आएगा, फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेगा। अंदर का दीवार मोटा है, डिफ्यूजन नहीं होगा। अंदर में क्लोरोप्लास्ट है लेकिन ग्रेना नहीं है, फोटोलिसिस नहीं है, ऑक्सीजन रिलीज नहीं है, रुबिस्को O2 के कॉन्टैक्ट में नहीं है। तो सर CO2 कहां से आएगा? तो CO2 को पकड़ने के लिए मैंने एक नया एंजाइम लाया, पेप कार्बोक्सिलेज, पेपकेज या पेपको, वो पकड़ेगा और अंदर में पंप करेगा, पकड़ेगा अंदर पंप करेगा। तो अंदर में CO2 अगर बढ़ जाएगा तो कभी भी रुबिस्को O2 से बाइंड कर नहीं सकता। तीसरा, जो बंडल सी सेल है बच्चा, वो अंदर के तरफ है, मीजोफिल ऊपर है, तो ऊपर में टेम्परेचर ज्यादा होगा, नीचे में टेम्परेचर कम है। तो जब हमेशा बंडल सीथ में टेम्परेचर कम होगा तो रुबिस्को कभी O2 से बाइंड कर ही नहीं सकता। चलिए, कई सारे रीजन मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। चलिए, अब मैंने बोला कि ये बताइए कि जो सी फोर प्लांट है, फोटो ए फोटो कितने सेल में कर रहा है? दो सेल, मीजोफिल बंडल सेल। क्या सी फोर प्लांट में रुबिस्को है? हाँ है। कहाँ है? तो सर बंडल सी सेल में है। ठीक है, फिर मैं पूछूंगा कि जो सी फोर प्लांट को एक ग्लूकोज बनाना है तो कितने एटीपी एनएडीपी चाहिए? तो बोलना क्या आंसर बोलोगे? सर यहां पर थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी है, कैल्विन साइकिल चलेगा सर एक ग्लूकोज बनाने के लिए 18 एटीपी 12 एनएडीपी रखो अपने हाथ में, लेकिन सर सिक्स सी टू पकड़ के लाने में ना छह बार सी फोर साइकिल चलाना पड़ेगा, जिसे हम हैच एंड स्लैक साइकिल भी कहते हैं। और उसको पकड़ के लाने में सर बारह एटीपी खर्च हो जाएँगे। तो बारह और अठारह कितने हो गए भाई? तीस एटीपी एनएडीपी इक्वल रहेगा। लेकिन इससे फ़ायदा है कि कभी फोटो रिस्पिरेशन में जाएगा। बोले सर ठीक है, एक लाइन समझा दो सर लास्ट। ये C four plant sir photo water loss कम कौन, क्यों किया? बड़ा ही सी थ्री प्लांट देखो। ये बच्चा मीजोफिल, ये बच्चा मीजोफिल, ये बच्चा मीजोफिल, ये बच्चा मीजोफिल, ये बच्चा मीजोफिल। पाँच पाँच सेल है, देखिए सरफेस एरिया इतना बड़ा है। सी फोर बच्चा क्या बताया था? मीजोफिल सेल बच्चा रिंग के फॉर्म में होगा दो, तीन, चार और पाँच। अगर ये बच्चा रिंग के फॉर्म में है तो देखिए ना सरफेस एरिया देखिए तो कम है ना। यहाँ का सरफेस एरिया ज़्यादा, यहाँ का सरफेस एरिया कम। अगर सरफेस एरिया कम है तो लाइट कम गिरेगा, फोटोन कम गिरेंगे इतने बड़े एरिया में, पाँच सेलों पे, तो वाटर लॉस भी कम होगा, जबकि इनका सरफेस एरिया ज़्यादा है, वाटर लॉस ज़्यादा होगा। क्या लॉजिक समझ में आया? इसलिए रिंग के फॉर्म बनने में सरफेस एरिया घटेगा। आप मोतियों की माला लो और लीनियर रखो और देखो उनका सरफेस एरिया, उसे रिंग बना दो, सरफेस एरिया देखो तो सरफेस एरिया कम, इंटेंसिटी लाइट का कम गिरेगा, वाटर लॉस कम होगा, तो ये वाटर वाटर का लॉस कम होगा, इसलिए वाटर कंजर्वेशन में बेटर कौन? सी फोर। तो हर मामले में बेटर कौन निकला? सी फोर। अब आप एनसीईआरटी उठाइए और जहाँ पर सी थ्री सी फोर को कंपेयर किया गया उसको बहुत ध्यान से कंपेयर करके बनाइए, एक एक चीज आसानी से पढ़िए बच्चा, हाँ आराम से एक अब बना लेना। इधर सी थ्री प्लांट है ना, एक मिनट, इधर सी थ्री प्लांट है, यहाँ पे एक ही सेल है, कौन? मीजोफिल सेल। PHOTOSYNTHESIS हुआ, यहाँ पर ग्रेना है, यहाँ पर सी थ्री प्लांट कैसे चला? जो सी फोर प्लांट है इस पे बच्चा एक है कौन? मीजोफिल सेल, एक कौन है? बंडल से सेल। यहाँ पर कैसे हुआ ये पूरा आप कर लीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएगा ना। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, इस पे बातें करेंगे, लेकिन आप जरूर फीडबैक दीजिएगा क्या ये काम लायक है, अगर है तो और इंप्रूव करना है, कैसे करना है, थोड़ा सा बच्चा ना। तो नेक्स्ट और कौन सा लेक्चर चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे प्लांट फिजियोलॉजी पूरा करें, इसके बाद में इकोलॉजी करें, ठीक है। Thank you, good night, bye bye.